हेलो दोस्तों, welcome to my channel, hope you are doing well. तो दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है dianthus फ्लावरिंग प्लांट के बारे में। तो उसके पहले ये स्ट्रॉबेरी का मैं छोटा सा अपडेट दे रही हूँ आपको। देखिए हमारे इधर टेम्परेचर काफ़ी हाई हो रहा है, फिर भी मेरी स्ट्रॉबेरी थोड़ी सी मैं इसको आ, कोशिश करूँगी कि अगले साल तक इसको बचा के रख लूँ। तो अभी भी इनकी फ्रूटिंग हो रही है, इनमें फ्लावर वगैरह आ रहे हैं, बट जो फ्रूटिंग की साइज़ है वो काफ़ी छोटी हो रही है। तो हमारा प्लांट देखिए थोड़े से ये बर्न होने शुरू हो गए हैं। तो एक्चुअली ये शेडी एरिया में रखा नहीं है, पार्सल सनलाइट में रखा हुआ प्लांट। और देखिए इनमें फ्रूटिंग अभी भी हो रही है, बट वही है बात है कि इसमें फ्रूटिंग अब काफ़ी छोटे आने लगेंगे क्योंकि इनका अभी क्लाइमेट है नहीं, तो ये अपने क्लाइमेट के अकॉर्डिंग अच्छे से ग्रो करते हैं। अब मैं इनको शेडी एरिया में रख लूँगी ताकि ये मेरे प्लांट बचे रहें, अगले साल तक भी इनसे मैं ढेर सारे स्ट्रॉबेरी ले सकूं। तो ये देखिए छोटे छोटे से स्ट्रॉबेरी क्यूट क्यूट से अभी भी हो रहे हैं। ये देखिए ये पक गए हैं देखिए। तो हम इनको अच्छे से केयर करेंगे तो ये प्लांट भी हमारा अगले साल तक बच के रह सकता है। और दोस्तों इनमें मैंने गार्लिक लगा रखा है ताकि हमारा प्लांट ज़्यादा इनमें फंगल वगैरह या पेस्ट वगैरह अटैक कम करे। तो ये देखिए अभी ये हार्वेस्ट करने का इनका भी टाइम नहीं आया हुआ है क्योंकि इनकी जो पत्तियां हैं अभी भी ग्रीन है। तो ये प्रॉपर सूख जाएंगी तो इसमें से गार्लिक हम निकाल लेंगे। तो खैर चलिए हम अब आगे बढ़ते अपना आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि बताया कि दोस्तों कि आज की वीडियो का टॉपिक है, ये प्यारे से देख रहे हैं फ्लावर जो हमारा विंटर फ्लावर है dianthus, इनको sweet William के नेम से भी जानते हैं। तो दोस्तों हम इस प्लांट को भी गजानिया की तरह अगले साल तक बचा के रख सकते हैं। ये इजीली हाँ बच जाता है समर में भी, बट अगर हम थोड़ी बहुत केयर करें तो ये रेनी सीजन में भी बच जाता है, क्योंकि ज़्यादातर प्लांट हमारे समर में तो हमने बचा लेते हैं, लेकिन जब भी रेनी सीजन आता है उनमें हमारा प्लांट खराब हो जाता है। उसकी वजह होती है प्लांट को ज़्यादा बारिश का पानी मिलना, उससे प्लांट की जो रूट होती है रोड हो जाती है, गल जाती है, उसकी वजह से हमारा प्लांट खराब हो जाता है। तो हम क्या केयर करें कि हमारा dianthus का प्लांट जो है हमारे नेक्स्ट ईयर तक बचा रहे, आगे मैं पूरी डिटेल बताऊंगी, प्लीज मेरा वीडियो पूरा फुल वॉच कीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहली बात करते हैं लोकेशन की। तो हम इस प्लांट को ऐसी लोकेशन पे रखें जहां पे पार्सल सनलाइट आती हो या फिर प्लांट के ऊपर शेड एरिया हो, ऊपर शेड लगा हो।
ये प्लांट ऐसा है, इन, इसको फ्लावरिंग के लिए जो है सनलाइट की रिक्वायरमेंट होती है तो जो मॉर्निंग की सनलाइट होती है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है, चाहे गर्मियों की हो चाहे विंटर की हो। तो इसलिए आप वहाँ पे रखें जहाँ पे इसे मॉर्निंग की जो सनलाइट है एक से डेढ़ घंटे तक इसे मिले तो वहाँ पे रख दे। अगर नहीं हो तो आप ग्रीन नेट के अंदर रख दे, या फिर जहाँ पे आप टेम्परेरी जुगाड़ करके शेडी प्लेस भी बना सकते हैं वहाँ पे रख दे, या फिर आप या फिर आप वॉल के पास भी इनको रख सकते हैं। वहाँ पे वॉल की वजह से जो धूप होती है वो आधी मिलती है प्लांट को, या फिर जो आपके गार्डन में बड़े बड़े से प्लांट है उनके नीचे रख दे, उनके पास में रख दे, तो भी ये प्लांट सर्वाइव कर जाएगा इजी। और ये ऐसा प्लांट है कि ये सारा साल फ्लावरिंग देता रहता है। तो दूसरी थिंग दोस्तों की इसमें जितने भी जो फ्लावरिंग है खिल के मुरझा चुके होते हैं, आप उनको time to time dead heading करते रहिएगा, पिंचिंग करके हटा देते रहिएगा, ताकि वहाँ से और भी ब्रांचेस निकले और और भी फ्लावरिंग हो। और दूसरी थिंग दोस्तों, इसमें जितने भी जैसे पिंच करके हटाते हैं तो कुछ टाइम में ये ब्राउन हो जाते हैं इनकी डंडियाँ, तो उनको भी कट करके हटाते रहिएगा। और इनमें कोई भी सूखे लीव या सूखे जो डंडियाँ है वो मत छोड़िएगा, नहीं तो इससे फंगल लगने का डर रहता है प्लांट को। तो अब बात आती है दोस्तों इसकी वाटरिंग कैसे करें। तो बाकी अपने जितने भी summerplants है आप उनको वाटरिंग करते हैं तो उसके हिसाब से इन, इसको वाटरिंग प्लीज़ मत कीजिएगा। इसकी सॉइल चेक करके ही आप इनको वाटरिंग करें, नहीं तो ये आ, हमारे प्लांट ख़राब हो सकते हैं ओवर वाटरिंग के कारण। तो आप पहले सॉइल चेक करके ही इनमें पानी दीजिएगा। और मेरा ये कंटेनर है जो प्लास्टिक का है, तो आप आपका भी अगर प्लांट प्लास्टिक के पॉट में लगे हैं तो खास ख्याल रखें उनका। अगर क्ले पॉट में हो तो इतने वाटरिंग ओवर वाटरिंग का, का की प्रॉब्लम जो होती है, समस्या वो कम होती है। लेकिन जो हमारे सेरेमिक और जो प्लास्टिक वाले पॉट होते हैं उनमें हमें ध्यान देना पड़ता है। तो ये देखिए डिस्कार्टेड जो बॉक्स बॉक्स नहीं सॉरी ये जो कंटेनर है उनमें लगे हुए हैं मेरे प्लांट और काफ़ी हेल्दी और काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और फ्लावरिंग भी इन पे भर भर के आ रही है। तो फ्लावरिंग के लिए मैंने इनको जो फर्टिलाइजर फीड करती हूँ वो लिक्विड फर्टिलाइजर अभी दे रही हूँ। तो पिछले बार अभी वन वीक हुए मैंने इनको बनाना पील का लिक्विड फर्टिलाइजर दिया था, उसके पहले मैंने मस्टर्ड केक का फर्टिलाइजर दिया था। तो हम ऐसे चेंज कर करके इनको हम फर्टिलाइजर फीड कर सकते हैं। तो अभी इनको सॉलिड फर्टिलाइजर मत दीजिएगा, जितना भी हो आप सिर्फ लिक्विड फर्टिलाइजर फीड कीजिएगा प्लांट को। और दोस्तों अपने जो पॉट है वो उनको डायरेक्ट नीचे मत रखिएगा, मतलब जैसे सतह पे मत रखिएगा, ईंट रख लीजिएगा या फिर कोई भी जैसे स्टैंड हो उन पे रख लीजिएगा। मीन्स ज़मीन से जो भी आपका सतह है उससे पाँच छः इंच ऊंचाई पे रखिएगा। तो ये देखिए मेरा अभी ये ज़मीन पे रखा हुआ है, ये मैंने वीडियो बनाने के लिए मैंने इसे बाहर निकाला हुआ, नहीं तो ये जो साइड में आप टाइल्स देख रहे हैं इनके ऊपर ये जो मेरा पॉट है वो रखा हुआ था।
तो दोस्तों, इस प्लांट को ज़्यादातर ख्याल हमें रेनी सीजन में देना पड़ेगा। अगर रेनी सीजन में हमने इसको बचा लिया तो हमारा प्लांट बच जाएगा, क्योंकि आप ये बस ध्यान देना कि जो हमारे जो बारिश की पानी होती है वो डायरेक्ट इन पे ना पड़े, लगातार इन पे बारिश की पानी ना पड़े, उससे हमारा प्लांट खराब हो सकता है। जब आप रेनी सीजन आए तो इनको बिल्कुल शेड में रख दीजिएगा, जहाँ पे डायरेक्ट इनको पानी बारिश का ना मिले और डेली ना मिले, तो ये प्लांट हमारा बड़े अच्छे से हमारे गार्डन में बना रहेगा सालों साल तक। और जब रेनी सीजन आए तो आप इनकी बहुत सारी कटिंग बना लें। वैसे हम अभी भी इनकी कटिंग लगा सकते हैं और विंटर आते आते हमारा प्लांट बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा फ्लावरिंग के लिए। तो ये कुछ टिप्स थे दोस्तों जिनको फॉलो करके हम अपने प्लांट को बचा सकते हैं विंटर तक। तो आशा करती हूँ दोस्तों कि मेरा ये वीडियो आपको यूजफुल लगे। अगर यूजफुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें और बताएं कि मेरा वीडियो कैसा लगा। Thank you, thank you for watching, bye bye, take care.